यूएसडीए की रिपोर्ट के अनुसार अप्रैल महीने में सोया तेल का स्टॉक 6.2 प्रतिशत घटकर 5.01 मिलियन टन पहुँच गया है। इधर अमेरिका में सोया तेल स्टॉक अथवा अनुमान में कोई बदलाव नहीं किया गया है। वहीं मार्च महीने के अंत में अर्जेंटीना में सोया तेल का स्टॉक 14.7 प्रतिशत घटकर 0.29 मिलियन टन रह गया है। दरअसल मार्च माह में सोया मील के स्टॉक में 1.7 प्रतिशत की गिरावट का अनुमान लगाया गया है। रिपोर्ट में भारत से सोया मील का निर्यात अनुमान 12 लाख टन से बढ़ाकर 14 लाख टन कर दिया गया है। साथ ही भारत में सोया मील का अंतिम स्टॉक 25.9 प्रतिशत घटकर शून्य दो मिलियन टन रह जाने का अनुमान व्यक्त किया गया। और कहा गया है कि मार्च के अंत में ब्राजील का सोया तेल स्टॉक भी 10 फीसद गिरकर शून्य दशमलव तीन छह मिलियन टन पर आ जाएगा। ऐसे में अर्जेंटीना और ब्राजील में कम स्टॉक के चलते यूएसडीए की रिपोर्ट सोया तेल के लिए पॉजिटिव प्रतीत होती है। सोयाबीन का भाव मुख्य रूप से पैदावार, मांग एवं सप्लाई पर निर्भर करता है। सोया तेल की मांग फिलहाल कमजोर बनी हुई है, जिसके कारण सोयाबीन प्लांट पर्याप्त मात्रा में क्रशिंग नहीं कर रहे हैं। लेकिन दूसरी ओर सोयाबीन के उत्पादन में भी गिरावट आई है। यूएसडीए की रिपोर्ट के अनुसार विश्व में सोयाबीन का उत्पादन 13.6 मिलियन टन की गिरावट आने का अनुमान है। दूसरी ओर सोयाबीन के स्टॉक में भी कमी आ गई है। विश्व में 17.6 लाख टन स्टॉक में कमी देखी जा रही है। ऐसे में उत्पादन में गिरावट एवं स्टॉक में कमी के चलते निकट भविष्य में सोयाबीन के भाव बढ़ने की संभावना बढ़ गई है। सोयाबीन के भाव कब तक बढ़ेंगे, इसको लेकर जानकारों में कोई स्पष्ट राय नहीं बन रही है, लेकिन कयास लगाए जा रहे हैं कि जून, जुलाई एवं अगस्त माह में सोयाबीन के भाव तेज रहने वाले हैं। इसकी एक वजह यह भी है कि अब सोयाबीन की मांग में बढ़ोतरी हो रही है। यूएसडीए ने अपनी रिपोर्ट में चीन की मांग में 30 लाख टन की बढ़ोतरी बताई गई है। व्यापार जानकारों की माने तो आने वाले दो महीने के दौरान सोयाबीन के भाव छह हजार रुपये प्रति क्विंटल को टच कर सकते हैं। पिछले दो माह के दौरान सोयाबीन के भाव में तकरीबन 200 से 300 रुपये प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी हुई है। पिछले महीने सोयाबीन न्यूनतम समर्थन मूल्य से नीचे बिक रहा था, वहीं अब सोयाबीन का अधिकतम भाव 4800 प्रति क्विंटल तक हो गए हैं। बताया जा रहा है कि यूक्रेन रूस युद्ध में कुछ प्रमुख कार्गो रूट पर मिसाइल हमलों के कारण वैश्विक सप्लाई या तो अटक रही है या लंबे रूट के कारण भाड़ा महँगा पड़ रहा है। यह भी आयात को मुश्किल और महँगा कर रहा है। ऐसे में रूस और यूक्रेन में फिर से संघर्ष तीखा हुआ है। ऐसे में कुछ जानकार मान रहे हैं कि आगे तेल की सप्लाई अटकने से फिर से तेल में महँगाई दिखेगी। विश्लेषकों के अनुसार तेल महँगा होने के साथ साथ सोयाबीन के भाव भी बढ़ेंगे। इधर भारत में जून महीने में सोयाबीन की बुवाई होगी, जिसके कारण भी सोयाबीन के भाव में तेजी आने की संभावना है। Bureau report, market times TV.